अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और यहाँ जी आज थोड़ी सी स्पेशल किस्म की इफ्तारी बनने लगी है और उसके लिए सबसे पहले बनाने हैं मैंने टोर्नेडो, और इसको जो पोटैटो स्पाइरल भी कहते हैं, Potato tornado भी कहते हैं। इसके अलावा इसको जो है ना Potato twister भी कहते हैं। मतलब ये बेसिकली एक फ्राइज़ टाइप की जो है ना ये चीज़ है। और इसके लिए हमें जो है मीडियम टू स्मॉल साइज़ के जो है ना पोटैटो चाहिए, और मैंने बस तीन ही बनाने हैं और ज़्यादा नहीं बनाने, ठीक है। तो बस इसको जो है ना हमने ये जो होती है ना स्टिक्स होती हैं, शाशलिक स्टिक्स I think इसको बोलते हैं, तो ये वाली ले लेनी है और इनके सेंटर में से आपने जो है डाल के ना तो निकाल लेनी है, ठीक है। तो बड़ी मुश्किल से समटाइम डलती है क्योंकि आलू थोड़ा सा हार्ड होता है तो उसमें से गुजारना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो बस स्लोली स्लोली इसको जो है ना हमने इसके अंदर डालना है और मैं भी यही कर रही हूँ, इसको स्लोली स्लोली पुश करके तो जो है ना मैंने इधर से इसको बाहर निकाल लेना है और पोटैटो को ले आना है सेंटर में। ज़्यादा बड़े साइज़ का पोटैटो ले लेंगे ना तो फिर जो वो मतलब ट्विस्ट हो के बनेगा तो फिर वो उसमें पूरा नहीं आएगा, इसलिए कोशिश करनी है कि छोटे साइज़ का लेना है। अगर मेरे पास इससे छोटे साइज़ के होते तो मैं वो लेती, बट ये छोटे से छोटे साइज़ था मेरे पास पोटैटो का जो मैंने लिया है। तो अब नाइफ़ ले लेनी है, आप बड़ी नाइफ़ ले लें, छोटी नाइफ़ ले लें, नाइफ़ को ऊपर रख के ना तो आपने पोटैटो को घुमाना है। इसके अलावा स्पेशल एक मशीन टाइप भी मिलती है जिसमें ट्विस्टर खुद ही कट हो जाते हैं, बट ये कोई इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है जिसके लिए हम अलग से कोई गैजेट ख़रीदें। तो आपने नाइफ़ को जो है ना इस तरह घुमाते जाना और उसको मतलब कि जैसे आ, उसके राउंड मतलब गुलाई में जो ना नाइफ़ को चलाते जाना, ठीक है। It's mean के जो है वो रिंग शेप बन जाए बट वो अलग अलग पीसेस ना हो। तो बस इस तरह जो है ना इसको हमने नाइफ़ को चलाते जाना है और आप हाथ में पकड़ के भी इस तरह घुमा सकते हैं कि नाइफ़ के ऊपर रख के जो है आलू भी चला सकते हैं और इस तरह नीचे रख के जो है आलू और ऊपर नाइफ़ रख के भी घुमा सकते हैं, जिस तरह आपको इजी लगे, ठीक है। तो मुझे इस तरह इजी लगता है तो मैं इस तरीके से कर लेती हूँ। और बस हमने जो है ना इस तरह ही वन बाय वन तीनों को जो है ना इसी तरह कट कर लेना है और इसके बड़ी प्यारी सी इसकी शक्ल बन जाती है और इसकी बड़ी वैरायटी है, इसके ऊपर मेयोनीज़ भी लगती है, क्रीम भी लगती है और इसके अलावा जो है ना डिफरेंट किस्म के मसाले भी इसके ऊपर स्प्रिंकल करके लोग खाते हैं। मतलब बेसिकली चीज़ अंदर से एक ही होती है बट इसकी जो है ना कोटिंग कह लें वो डिफरेंट डिफरेंट करके तो डिफरेंट किस्म के फ्लेवर बन जाते हैं, तो उस तरह बनता है, ठीक है। इस तरह इसको करके ना अलग अलग सा कर लेना और गैप थोड़ा थोड़ा देना है क्योंकि जब इसके ऊपर हम कोटिंग करेंगे ना तो वो इसके अंदर जाएगी और क्रिस्पी जो है ना फिर वो बनेंगे, ठीक है। अगर कोटिंग नहीं जाएगी तो फिर वो पोटैटो के अंदर से क्रिस्पी नहीं होंगे, तो वो नरम नरम से बन जाएगा सोगी टाइप के जब आप फ्राई करोगे। तो इस तरह इसमें थोड़ा थोड़ा गैप देना, ज़्यादा गैप भी नहीं देना, वो अच्छा नहीं लगता, नॉर्मल सा गैप इन सब में देना है इस तरीके से। अब मैं जो है ना सब वन बाय वन जो है ना कट कर लूँगी। एक मैंने आपको दिखाया है और बाकी जो है ना मैं अब काटती हूँ। और मैंने नॉर्मल सादे ही बनाने हैं, आ, मतलब मैंने कोई ज़्यादा स्पाइसेस वाली कोटिंग नहीं करनी, कोई मेयोनीज़ और केचप वाली नहीं करनी। हाँ, जिसको ज़रूरत होगी तो मेयोनीज़ और केचप अलग से लेके जो है ना खा लेंगे, ठीक है।
ये देखें जी, इस तरह इसकी प्यारी सी लुक आ जाती है। और इन सबको कट करने के बाद हमने जो है ना जितनी देर मतलब कम से कम दस से पंद्रह मिनट आपने नॉर्मल पानी में डिप करके सोक करके इनको रखना है। उसके बाद आपने फिर कोटिंग करनी है और फिर फ्राई करना है। तो उसके बाद जी आज मैंने फ़र्स्ट टाइम जब हम छोटे होते थे तो मेरी मामा बहुत बनाती थी बैंगन के पकौड़े, स्पेशली रमज़ान में। आलू के पकौड़े जिस दिन बनते थे उनके साथ ही मामा एक या दो बैंगन कट करके लाजमी बनाती थी, बट मैंने कभी भी नहीं बनाए। ठीक, मामा के हाथ के ही खाए मैं ख़ुद से कभी नहीं बनाए। तो जब सुबह हम सैरी कर रहे थे तो जब हम डिस्कस कर रहे थे आपस में तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि हाँ हम भी बचपन में खाते थे। मैंने कहा चलें अब आज ने आपने मुझे बैंगन ला के देने हैं और आज हम भी ये वाला बना के जो है ना बचपन की यादें ताज़ा करते हैं। तो इसलिए फिर मैंने तीन ही बैंगन के जो है ना बनाए हैं, क्योंकि मुझे था कि शायद बच्चे नहीं खाएंगे, बट बच्चों ने खाए थे, बहुत वैसे टेस्टी लगते हैं। तो मतलब मेरी मामा को बहुत पसंद थे, हमारे घर में बहुत बनते थे, स्पेशली रमज़ान में फ्राई आइटम बनते हैं। पूरा साल तो इतनी चीज़ें बनती कोई नहीं जितनी हम मतलब एक महीने में खा लेते हैं। तो आज था मुझे कि चलें मैं भी ट्राई करती हूँ। अच्छा दूसरी चीज़ ये जो मिर्चें हैं ना, ये मैंने कभी भी नहीं ट्राई की, मैंने बहुत देखा भी है। और स्पेशली जब इस्लामाबाद में होते थे तो जो लोग इस्लामाबाद में रहते हैं उन्हें पता होगा जो इतवार बाज़ार है ना इस्लामाबाद में, वहाँ बहुत बड़े बड़े साइज़ की ना अलग से मिर्चें पड़ी हुई होती थी और मैं देखती थी, लेकिन मैंने कभी भी लेके इस तरह बनाई नहीं थी। तो फिर ये भी मैंने सुबह कहा चले हम ये भी इसको बनाते हैं, बट अक्सर लोग जो है ना इसको सिंपल लेके जो है ना कोट करके मतलब बेसन में कोटिंग करके फ्राई कर लेते हैं। लेकिन इसमें बड़ी मेरी सिस्टर कह रही थी इसमें काफ़ी सारी लोग वैरायटी बना लेते हैं, इसमें चीज़ फिल करते हैं, इसमें चिकन को फिल करते हैं। तो हमने कहा नहीं, हम थोड़ा बहुत मसाला इसमें फ़िल कर लेते हैं। मसाले में मैंने एक चम्मच जो है ना आमचूर ले लिया था और एक ही चम्मच मैंने चाट मसाला लिया था और थोड़ी सी लाल मिर्च ली थी और नमक लिया था। इनको मिक्स करके ना मैंने इसके अंदर जो है ना थोड़े से पानी, दो चम्मच पानी डाल के ना इसका एक मिक्स सा जो है ना पानी डाल के उसको मिक्स करके एक बैटर सा बना लेते हैं। तो उसको फिर कट लगा के फिल कर लेते हैं। जिस तरह हम अचार गोश्त का मसाला जो होता है ना फिल करते हैं मिर्चों के अंदर, इसी तरह इसको भी हमने फिल कर लेना है मिर्चों के अंदर। हल्का हल्का लगाया, I think मैंने थोड़ा ज़्यादा लगा लिया था, मुझे आइडिया नहीं था तो, लेकिन बिल्कुल हल्का हल्का लगाएँ तो वो ज़्यादा मज़े का लगता है। एकदम से खट्टा, मुझे वैसे पर्सनली खट्टी और मसाले वाली चीज़ इतनी पसंद ही नहीं है, बट मेरे बच्चों को ये चीज़ बहुत पसंद आई थी, जिसकी मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि उनको अच्छी लगेंगी, बट उन्हीं को ही ज़्यादा ये मिर्चें जो है ना अच्छी लगी थी। लेकिन यहाँ लाहौर में बस इसी साइज़ की मिर्चें मिली थी, नॉर्मली होती हैं लंबी साइज़ की, लेकिन आजकल जो है ना इसी साइज़ की मिली थी, क्योंकि मैंने जो अपनी सोसाइटी की मार्केट से मंगवाई थी तो मुझे इतनी ही साइज़ की मिली थी। मे बी जो बड़ी शॉप होती है सब्ज़ी वाली उसमें बड़े साइज़ की हो तो, बट मुझे इस्लामाबाद की जो ना याद ताज़ा हो गई थी <laughs> क्योंकि वहाँ जो है ना बहुत लंबी लंबी साइज़ की जो है ना मिर्चें होती थी, जिनको पकौड़ा मिर्चें कह के जो है ना लोग सेल करते तो लोग लेते भी इसीलिए था कि उनको बेसन लगा के जो है ना फ्राई करने के लिए, मतलब वो खाने में तो नहीं डलती थी बट वो इसके पकौड़े ही बनते थे। तो बस इस तरह मैंने इन सबको जो है ना फिल कर लेना है।
बेसिकली मैंने आज सोचा था कि आज फ्राई एक Iftari Platter बनाती हूँ और उसमें वो चीज़ें बनाती हूँ जो हम बहुत कम रेयर बनाती हूँ, ठीक है। नॉर्मली मतलब हमारे ये रमज़ान में जो इफ्तारी में चीज़ें बहुत कम बनती हैं, जिसमें बैंगन के पकौड़े हैं, मिर्चों के पकौड़े हैं और ये जो है टोर्नेडो है, और इसके अलावा जो है ना आलू के पकौड़े ही ज़्यादा बनते हैं या आलू प्याज के पकौड़े ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। तो आज मैंने बेसिकली एक प्लेटर बनाना है जिसमें सारी चीज़ें जो आज हमने बनानी है। और इसके अलावा मैकरोनी फ्रूट चाट जो है ना वो भी ऑलरेडी बन गई है। तो अब यहाँ जो है ना मैंने इसका जो है ना बैटर कोटिंग तैयार करनी है टोर्नेडो की। इसमें मैंने तीन चमचे मैदा ले लिया, दो चमचे कॉर्नफ्लोर ले लिया, हस्ब ज़रूरत काली मिर्च, हस्ब ज़रूरत नमक ले लें और थोड़ा सा जो है ना आधा टीस्पून जो है ना चाट मसाला लेके इसको, और इसमें आपने ना हाफ जो है ना टीस्पून पपरिका पाउडर डाल देना, अगर आपके पास वो नहीं है तो रेड चिली पाउडर डाल दें, ठीक है। तो बस अब इसको मिक्स कर लेना है और अपने हिसाब से अपने पानी डालते जाना है और उसको जो है ना मिक्स करते जाना है, एक पतला सा बैटर तैयार कर लेना है इसकी कोटिंग के लिए, ठीक है। तो बस इसको जो है ना मैं पानी के साथ मिक्स करूँगी। इसके अलावा इसको आप हैंड बीटर के साथ भी कर सकते हैं, बट मैंने इसको चम्मच के साथ ही कर लिया था और बड़े इजी तरीके से ही हो गया था। बस ये होता है कि इसको अच्छे तरीके से आपने करना है कि कोई लम्स वगैरह ना रह जाए, ठीक है। तो बस इसको जो है ना मैं इसको अच्छी तरह मिक्स करके एक साइड पे कर दूँगी। It's mean मेरी सारी जो चीज़ों की कटिंग भी हो गई है और जो कोटिंग थी वो भी मैंने रेडी करके एक साइड पे रख दी है। इसे थोड़ा थोड़ा काम कर लेना तो काफ़ी इजी हो जाता है आपके लिए। तो बस इसको जो है ना मैं एक साइड पे कर दूँगी। इसके बाद जो है ना पकौड़ों और बैंगन और मिर्चों की जो है ना बेसन वाला बैटर वो एक ही मैं रेडी करूँगी, तो वो एक ही सबके साथ जो है ना वो डिप करके फ्राई हो जाएंगे। आ, इसके अलावा जो है ना बेसन वाला जो बैटर होता है इसमें अक्सर लोग जो है ना वो भी डाल लेते हैं, काट के पालक भी डाल लेते हैं, तो मेथी भी डाल लेते हैं। तो हाँ, अपनी मर्ज़ी है, आप डाल सकते हैं, बट मुझे इसमें सिर्फ जो है ना बेसन ही पसंद है और नमक मिर्चें, और अगर ज़्यादा हो तो थोड़ी सी अजवाइन डाल लेती हूँ, उससे बहुत मज़े का टेस्ट आता है, ठीक है। अब मैंने थोड़ी सी इसमें हल्दी डाली क्योंकि इसका येलो येलो कलर जो बनता है ना फ्राई के बाद तो बहुत प्यारा लगता है, तो स्किप भी कर सकते हैं। और मिर्चें डाल दी हैं और नमक डाल दिया है, चुटकी अजवाइन डाली है और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाला है, मतलब एक डेढ़ खाने का चम्मच। और जी बस नमक बता दिया ना मैंने, हाँ नमक डाला है। और नॉर्मली नमक और मिर्चों के साथ भी ये बन जाता है, कोई इतना मुश्किल नहीं है कि आपने इसमें जो ना ये भी डालना है, ये भी डालना है, वो भी डालना है। तो अक्सर जो है ना मैंने देखा है कि इसमें पालक कट करके डाल लेते हैं तो वो भी काफ़ी मज़े का टेस्ट आता है। बारीक बारीक सा प्याज चॉप करके डालें तो वो भी अच्छा टेस्ट देता है, बट मुझे सिंपल ही रखनी है। और ये सारी चीज़ें मेरी जो है ना रेडी शेडी हो गई हैं। वो आलू आपको पड़े हुए नज़र आ रहे हैं, वो मैं जो है ना फ्राई के टाइम ही कट करूँगी। आलू के पकौड़े बनाने हैं और मैंने थोड़े से स्प्रिंग रोल निकाल लिए थे बच्चों के लिए, ठीक है। अब ये देखें, इस तरह इसके ऊपर पोर करना है, मतलब ये उसके अंदर से होके गुजर जाएगा और इस तरह बाउल के ऊपर आपने पकड़ के रखना है और इस तरह इसको जो है ना पोर करके आपने गर्म ऑयल में फ्राई कर लेना है। तो ये है इसका तरीका और मतलब जो एक्सेस है वो निकल जाएगी और जितना उन्होंने करना होगा वो अंदर तो वो रुक जाएगा और इसकी मतलब कोटिंग हो जाएगी। अच्छा, अब एक मैंने कहा कढ़ाई में तो ये बहुत टाइम लगना है मुझे फ्राई करते हुए, क्योंकि आज चीज़ें सारी टोटली फ्राई चीज़ें हैं तो मुझे टाइम लगेगा, इसलिए मैंने दो चीज़ें लगा ली, एक पैन लगा ली, एक वोक लगा ली। अब ये जी मिर्चें हैं। अच्छा, मिर्चों में चाहें तो आप थोड़ा सा थिक कर लें बेटर, बट मुझे इतनी थिक कोटिंग पसंद ही नहीं है, तो मुझे वही नॉर्मली जिस तरह आलू के मैं ऊपर करती हूँ पतली सी, तो उसी के साथ ही मैंने इसका फ्राई कर ली है। और ये तो झटपट से फ्राई हो जाएंगी, तो मैंने वो कर लिए, ये एक साइड पे ये कर लिया। ये टोर्नेडो है, थोड़ा टाइम लेते हैं क्योंकि इसमें ये होता है ना कि स्लाइसेस कोई बारीक भी हो जाता है, कोई मोटा भी हो जाता है, तो अच्छी तरह मतलब गल जाए आलू। और ये जी बैंगन के पकौड़े बन रहे हैं और बैंगन के पकौड़े भी एज़ यूजुअल बहुत जल्दी मतलब गल जाता है बैंगन। और इसके ऊपर आप कुछ भी डाल सकते हैं, ठीक है, जितने जो अच्छा लगे। तो हमने इसमें सिर्फ फ्राइज़ जो है ना मसाला डाला था और कुछ भी नहीं डाला था। आप फ्राइज़ मसाला डाल सकते हो, चाट मसाला में मिर्चें थोड़ी सी ऐड करके वो डाल सकते हो, आमचूर डाल सकते हो, जो आपको अच्छा लगे। और ये जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा फ्राई प्लेटर तैयार हो गया था। और ये देखिए जी टोर्नेडो है, रोल हैं, बैंगन के पकौड़े हैं, मिर्चियों के पकौड़े हैं, आलू के पकौड़े हैं और बहुत मज़ा आया इसको देख के, बहुत प्यारा लग रहा था। और साथ ही ये थी मैक्रोनी क्रीम, फ्रूट क्रीम थी साथ। और बस ये थी जी हमारी आज की इफ्तारी, साथ रूह अफ़ज़ा था। और अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह जितना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें उतना कम है। और उसके बाद जी फिर चाय, चाय तो बनती है, चाय ना पिएँ तो हमारी आंखें नहीं खुलती। और इसके साथ ही कर दूँगी वीडियो का एंड। I hope आप लोगों को अच्छी लगी होगी आज की वीडियो। मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताया करें और मुझे अपनी दुआ में याद रखें। और मैं आपसे मिलूँगी इंशाल्लाह कल, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।